Welcome to my channel JAIIB and CAIIB made simple. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो लेसन में हम लोग अपने legal and regulatory aspect of banking का यूनिट नंबर 16, जो कि बेस्ड है डिफरेंट टाइप्स ऑफ बोरोवर पे, आज हम लोग इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, क्योंकि ये जो चैप्टर है ये आपको बेसिकली PPB, AFB और LRAB तीनों में ये चैप्टर का काम आएगा। इसमें जो कंसेप्ट हम लोग सीखने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं अपने इस लेसन को। सबसे पहले देखते हैं कि कौन-कौन सा टॉपिक हमें पढ़ना है। तो IIBF का जो सिलेबस है वो हमें दो टॉपिक को बताता है इसके अंदर। एक है टाइप ऑफ बोरोवर, तो आपको पता ही होगा बोरोवर के छः से सात प्रकार के होते हैं, हम लोग आगे डिटेल डिस्कशन करेंगे। और दोस्तों एक और है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, जिसे शॉर्ट में हम लोग LLP कहते हैं। तो कुल मिलाकर ये दोनों टॉपिक को हमें इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करना है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो हमें ये समझना है कि money lend to an individual. अब कौन सा, कौन-कौन लोग कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कॉम्पिटेंट होते हैं वो समझिए। सबसे पहले इंडिविजुअल नहीं होते हैं, देखिए मैं वो मैं बता रहा हूँ कौन लोग कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कॉम्पिटेंट नहीं होते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्या है कि वो इंडिविजुअल यदि माइनर हो, ठीक है, तो जो पर्सन माइनर तो जानते ही होंगे अठारह साल से कम, तो जो पर्सन अठारह साल से कम का है, ठीक है, तो वो जो है कॉन्ट्रैक्ट को साइन नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है लॉ में कि minor is not competent to contract. तो यदि मान लीजिए एक बैंकर ने किसी माइनर को पैसा दे दिया तो उसे रिकवर नहीं कर सकते हैं आप। यदि माइनर ने फे-, फेल कर दिया, वो रिपे नहीं करेगा, तो आप उसे किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर उसे आप लोग रिकवर नहीं कर सकते हैं। तो ये पहला बात ध्यान रखना है कि माइनर किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में इंटर नहीं हो सकता है। दूसरा पॉइंट क्या है कि यदि वो आदमी जो है साउंड माइंड का नहीं है, तब भी वो कॉन्ट्रैक्ट में नहीं, वो इनकॉम्पिटेंट है कॉन्ट्रैक्ट में इंटर करने के लिए। ठीक है दोस्तों, पहला पॉइंट था कि वो माइनर होना, माइनर होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है कि वो साउंड माइंड का होना चाहिए, साउंड माइंड का नहीं होना चाहिए। और दोस्तों तीसरा पॉइंट है कि डिसक्वालीफाइड पर्सन हो। चलिए आइए देखते हैं डिसक्वालीफाइड का मतलब क्या हुआ। जैसे मान लीजिए कि पर्सन को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया गया इंसॉल्वेंसी लॉ के अंदर, तो वो एक तरह का डिस्क्वालीफाइड हो गया। तो जैसे वो डिक्लेयर हो गया तो अब वो पर्सन जो है इंसॉल्वेंट हो गया, तो अब वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर सकता है। तो दोस्तों ये तीन कंडीशन आपको ध्यान में रखना है। इन तीनों कंडीशन में वो पर्सन कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर सकता है, हमें ये ध्यान रखना है। अब देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, for a loan given by a bank which of the following is not liable personally due to which the loan cannot be recovered from them personally, minor, insolvent, insane, all of the above. तो दोस्तों अभी हम लोगों ने देखा है कि ये तीनों के तीनों लोग, चाहे वो माइनर हो या वो इंसॉल्वेंट हो या वो इंसेन हो, ये तीनों के तीनों लोग जो हैं हमारे, हमारे कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर सकते हैं। और बेसिकली लोन तो एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट ही तो है। उसके बाद दोस्तों तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि आखिर कौन-कौन से लोग कॉन्ट्रैक्ट में कॉम्पिटेंट नहीं है। पहला याद रखिएगा माइनर, दूसरा याद रखिएगा इंसॉल्वेंट, और तीसरा याद रखिएगा आप इंसेन पर्सन। चलिए अब जब हम लोग नेक्स्ट टाइप पे आते हैं, पहला जो हमारा टाइप ऑफ बोरोवर है वो है पार्टनरशिप फर्म। तो देखिए पार्टनरशिप फर्म एक तरह का एंटिटी होता है with which banker deals with within the course of his business. तो देखिए इसको डिफाइन किया गया है इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में। और दोस्तों इस एक्ट का सेक्शन नंबर फोर, सेक्शन नंबर फोर हमें ध्यान में रखना है कि जो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है 1932 का, इसका सेक्शन नंबर फोर जो है कहता ये है कि पार्टनरशिप एक रिलेशनशिप है किसके किसके बीच में, person who have agreed to share the profit of a business carried on all by all the active the relationship. अब देखिए जो रिलेशनशिप है वो एक पार्टनरशिप डीड के द्वारा गवर्न किया जाता है। इन बातों को हमें ध्यान में रखना है। आप क्वेश्चन आपके सामने है, the relationship between person who have agreed to share the profit of the business is is called partnership as per. तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि लोग आपस में एग्रीमेंट किए हैं कि जो भी बिजनेस से प्रॉफिट होगा वो आपस में वो शेयर कर लेंगे। तो ये जो रिलेशनशिप है ये किस एक्ट के अंदर कहा गया है, तो साफ-साफ लिखा हुआ है दोस्तों section four of Indian partnership act, यानी option number B correct answer है। तो देख सकते हैं हम लोग जितने भी इंपॉर्टेंट थ्योरी देख रहे हैं सब पे हम लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चन, objective question देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जरा हम लोग पढ़ते हैं कि पार्टनरशिप का लीगल पोजीशन क्या है। तो एक पार्टनरशिप जो है पार्टनर से डिस्टिंक्ट नहीं है। लॉ के अंदर कहा गया है कि the name of partnership firm is regarded as abbreviation on name of the partner. अब फिर से याद रखिए इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, उसमें क्या कहा गया है कि जो पार्टनरशिप है उसका registration and it necessary that the bank dealing with partnership firm should verify as to whether firm is registered और नॉट। यानी जो भी पार्टनरशिप फर्म है उसका रजिस्ट्रेशन आवश्यक है, अनिवार्य है। आपके सामने क्वेश्चन है, what is the legal status of a partnership firm? It is a separate legal entity, it is a separate legal entity when registered, it is not a separate legal entity from its partner, and D कह रहा है it is not a separate legal entity but become separate legal entity when registered. तो दोस्तों याद रखिएगा साफ साफ लिखा हुआ है firm is an abbreviation of name of partner. Firm जो है एक तरह कोई सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है, वो एक एब्रीविएशन ही है उस नेम ऑफ पार्टनर का। तो अल-, ऐसा मत समझिए कि फर्म अलग है और पार्टनर्स जितने भी हैं वो अलग है, बिल्कुल नहीं, वो दोनों आपस में सेपरेट नहीं है, ठीक है। This is not a separate legal entity, यही कहने का मतलब है इस टॉपिक का। अब देखिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन भी है, which of the following is not correct regarding the registration of partnership firm. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है सही नहीं है पार्टनरशिप फर्म के रजिस्ट्रेशन से रिगार्डिंग। पहला है registration is optional, registration optional है। दूसरा है a registered firm can sue other party in its own name, यानी रजिस्टर्ड फर्म जो है दूसरे पार्टी को स्यू कर सकता है अपने नेम पे। दोस्तों थर्ड पॉइंट है bank can insist for registration of the firm as it provide sound legal base for the firm, यानी बैंक जो है इंसिस्ट कर सकती है फर्म के रजिस्ट्रेशन के लिए क्योंकि ये एक साउंड लीगल बेस देती है फर्म को। ए, किसको देती है? फर्म को देती है। और दोस्तों beneficial both to firm and the bank. और लास्ट ऑप्शन है registration is possible with registrar of the firm. तो दोस्तों अभी हम लोगों ने देखा है कि ये रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल है, ये तो है सही बात है, लेकिन बैंक को इंसिस्ट करना पड़ेगा कि जो भी, जो भी फर्म है वो रजिस्टर हो जाए, क्योंकि एक उनको लीगल बेस मिल जाता है दोस्तों। तो option C will be the correct. Okay, the bank can not insist, they can only suggest for registration. तो देखिए दोस्तों बैंक नॉट करेक्ट कहा गया है, बैंक इंसिस्ट नहीं कर सकती, वो केवल सजेस्ट कर सकती है, क्योंकि जो रजिस्ट्रेशन है फर्म का, पार्टनरशिप फर्म का, वो ऑप्शनल है हमारा, ठीक है। बैंक क्या कर सकती है कि सजेस्ट कर सकती है कि आप रजिस्टर्ड हो जाइए, और क्योंकि रजिस्टर्ड होने के बाद उन्हें एक साउंड बेस मिल जाता है, ठीक है, to sue in own name. अब देखिए दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा अथॉरिटी ऑफ पार्टनर्स। तो फिर से देखिए इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 का सेक्शन नंबर 19 में आ जाइए। वो क्या वो डील करता है implied authority of partner as an agent of the firm, ठीक है। तो सेक्शन 19 डील करता है implied authority of a partner, और सेक्शन 22 डील करता है mode of doing act to bind the firm. तो ये दो सेक्शन हमें ध्यान में रखना है, 19 और 22, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कहा, क्या कहा गया है कि सेक्शन 19 और 22 के according it should be noted that the act of partner shall be binding on the firm, यानी पार्टनर ने जो भी एक्ट किया है वो फर्म पे बाइंडिंग होगा यदि वो काम किया गया है in the usual, in the usual business of the partnership, in the usual way of the business और एज अ पार्टनर। तो ये तीन कंडीशन में जो भी पार्टनर का काम है वो फर्म का काम माना जाएगा। क्वेश्चन आपके सामने है, to bind other partner a partner of firm must act. यानी देखिए एक पार्टनरशिप में हो सकता है 3 से 4 पार्टनर्स हो, तो दूसरे पार्टनर्स जो भी हम हैं हमारे, उन्हें यदि हमें बाइंड करना है तो क्वेश्चन में कहा गया है कि to bind other partners a partner of a firm must act. तो पहला ऑप्शन है in a usual course of business of the firm only, दूसरा कह रहा है in a usual way of doing the business only, और थर्ड कह रहा है कि as a partner on behalf of the firm and not solely on his behalf only, D कर ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर कि ये जितने भी तीन ऑप्शन लिखे गए हैं वही यहाँ पे दोबारा लिखे गए हैं। तो यदि फर्म यूज़ करना चाहता है एम्प्लॉयड अथॉरिटी, और एम्प्लॉयड अथॉरिटी किस सेक्शन के अंदर है, तो सेक्शन 19 के अंदर है। तो he has to ensure compliance of all the above condition, ठीक है, उन्हें तीनों कंडीशन को कॉम्प्लायंस इंश्योर करना है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इंसॉल्वेंसी ऑफ द फर्म, यानी जो फर्म है वो हमारा इंसॉल्वेंट हो जाए। तो देखिए दोस्तों, जब बैंकर को एक नोटिस मिला कि फर्म इंसॉल्वेंट हो गया, तो उसको पहला काम यह करना है कि जितना भी ट्रांजैक्शन है उस अकाउंट में उसे रोक देना है, ठीक है। अब वो irrespective of the fact that is credit और डेबिट, ठीक है। यदि मान लीजिए क्रेडिट बैलेंस में है और banker does not attend to set off the same against the due in other account, the balance has to be handed over to the official receiver appointed by the court, ठीक है। तो ये कंडीशन हमें ध्यान में रखनी है। और डेबिट बैलेंस में क्या करना है, the banker would be required to prove his debit debt before the court and thereafter will be entitled to receive the same from the official receiver. तो पहले कोर्ट के पास जाना है और तब वो इंटाइटल्ड होगा कि वो वहाँ से रिसीव कर सके। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, if a firm maintaining bank account is declare insolvent, मान लीजिए कोई फर्म है जो कि बैंक अकाउंट को मेंटेन कर रहा है, वो इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो गया, तो which one is not correct, ध्यान दीजिएगा कौन सा सही नहीं है ये पूछा गया है। Bank can not exercise right to set off, ये तो गलत है, ठीक है। The credit balance become payable to official receiver, if there is debit balance in the account bank has to prove the debt before the court. और लास्ट है, if the debt, if the debt of a bank is proved the bank is entitled to receive from official receiver either in full और पार्ट रिसीव रिक्वायर्ड बाय द कोर्ट। तो दोस्तों पहला ही ऑप्शन गलत है, bank right to set off exercise कर सकता है, ये लिखा हुआ है साफ साफ, ठीक है। और यदि नहीं करना चाहता है right to set off exercise तो जो क्रेडिट बैलेंस है वो ऑफिशियल रिसीवर को पे करना पड़ेगा। तो पहला चीज़ है कि बैंक जो है सबसे पहले तो ट्रांजेक्शन रोक देगा, उसके बाद जो राइट टू सेट ऑफ है उसको एक्सरसाइज कर सकता है, ये लिखा हुआ है साफ साफ। चलिए अब जरा देखते हैं, यदि मा-, ये तो था फर्म यदि इंसॉल्वेंट हो जाए, अब फर्म बनता किससे है, बहुत सारे पार्टनर से बनता है। अब यदि कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाए तो क्या होगा, तो यदि मान लीजिए एक पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गए तो और फर्म अकाउंट क्रेडिट में है, तो दोस्तों जैसा कि मैं बता-, मैं आपको बता रहा हूँ कि मान लीजिए कि एक पार्टनर जो है इंसॉल्वेंट हो गया और जो फर्म का अकाउंट है वो क्रेडिट में है, तो जो अदर पार्टनर हैं वो उस, उस, उसे ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन बैंकर को एक मैंडेट ऑब्टेन करना पड़ेगा कि जितना भी प्रीवियस चेक इशू किया गया इंसॉल्वेंट पार्टनर के द्वारा उसे उसका पेमेंट किया जाए, provided the other partner confirm the same. चलिए अब देखिए, इन अब मान लीजिए तो था क्रेडिट में, यदि डेबिट में रहा तो क्या होगा, तो Clayton's rule does not apply, ठीक है, क्लेटॉन्स केस में जो रूल है वो अप्लाई नहीं होगा, ठीक है, और जितना भी फर्दर ट्रांजेक्शन है उसे रोकना पड़ेगा। समझ रहे हैं बात को, डेबिट में है तो ये करना पड़ेगा और क्रेडिट में है तो मैंडेट लेना पड़ेगा। ये दो बात समझिए आप, आपके सामने क्वेश्चन है, if the partner of a firm become insolvent which of the following is correct. यदि मान लीजिए किसी फर्म का पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गया तो इनमें से कौन सा कथन सही है। द पार्टनरशिप कंटिन्यू पहला कर रहा है, दूसरा कर रहा है the operation in the account can be continued, third, third option है the cheque sign by insolvent partner can be paid. तो फ्रेंड्स जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाएगा तो फर्म को डिसॉल्व करना पड़ेगा, और इसका मतलब ये हुआ कि जो अकाउंट में जो भी ऑपरेशन होगा वो अब अलाउ नहीं किया जाएगा, और साथ ही साथ जितने भी चेक साइन किए गए थे इंसॉल्वेंट पार्टनर के द्वारा उसको भी पे आप नहीं कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये पॉइंट ध्यान में रखना है कि ये जब हमारा पहला केस क्या था, जब हमारा फर्म वो हो जाए आपका इंसॉल्वेंट, अब हम पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाए तब देख लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the partner is declared insolvent और expired the bank stop operation in the account if it is loan account, if the operation are continue the estate of the insolvent deceased may not remain liable due to. तो देखिए यदि ऑपरेशन फिर भी कंटिन्यू किया गया है तो वो लायबल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्लेटॉन केस का रूल है, इसमें साफ साफ कहा गया है कि मैं बैंक को तो पहली बात कि रोक देना चाहिए था ऑपरेशन, लेकिन फिर भी उसने नहीं रोका तो उस केस में वो फर्म लायबल नहीं होगा। और ये किसके अकॉर्डिंग है, तो ये है क्लेटॉन केस के अकॉर्डिंग, इसलिए ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। ये, ये रूल आप लोग ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों पहले हम लोग पहला जो हमारा बोरोवर थे पार्टनरशिप, उसको उसके बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जो कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, शॉर्ट में जिसे हम लोग एच यू एफ कहते हैं। तो इसे हम लोग ज्वाइंट हिंदू फैमिली भी कहते हैं, ठीक है। और ये दोस्तों गवर्न किया जाता है पर्सनल लॉ के द्वारा। देखिए दोस्तों, in Bengal and other part of Bengal provinces H U F is govern by Dayabhaga law, और other part of India it is govern by मीटा, मीटा, मिताक्षरा, मिताक्षरा लॉ।
दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन एक आपके सामने है, the provision related to H U F are defined as per. तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो ये बात देखिए, जैसे पार्टनरशिप में हम लोगों ने देखा कि पार्टनरशिप एक्ट 1932 था हमारे पास, उसी तरह एच यू एफ के लिए कोई एक्ट डिफाइन नहीं है, पहली बात ये ध्यान रखना है। तो ये जो हिंदू सक्सेशन एक्ट है, जॉइंट हिंदू फैमिली एक्ट है, हिंदू कोड एक्ट है, ये सब गलत है, ये सब एच यू एफ को डिफाइन नहीं करता, कोई एक्ट ही नहीं है, ठीक है। ये एक तरह का प्रैक्टिस है जो कि किसके बेसिस पे है, कस्टमरी लॉ के बेसिस पे अमॉन्ग हिंदूज। चलिए अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट कंसेप्ट है हमारा मैनेजमेंट। अब देखिए कोई जॉइंट हिंदू फैमिली है उसके बिजनेस को कौन मैनेज करेगा, तो जॉइंट हिंदू फैमिली में याद रखिए as long as member remain undivide, जब तक मेंबर अनडिवाइडेड है, साथ साथ रह रहे हैं, तो जो सीनियर मोस्ट मेल मेंबर होगा वही मैनेज करता है, उसे मैनेजर कहते हैं या कर्ता कहते हैं जॉइंट फैमिली का। और हिंदू फैमिली में क्या होता है कि जो कर्ता और मैनेजर होता है वो पोजीशन ऑक्यूपाई करता है सुपीरियर टू अदर मेंबर, ये तो ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अब जॉइंट फैमिली का प्रॉपर्टी का जो मैनेजरशिप है वो पर्सन को मिलता है, बर्थ से मिल सकता है, या मान लीजिए कि अदर को पार्टनर्स जो हैं उनके कंसेंट से मिल सकता है, ठीक है। और दोस्तों जो करता है उसका जो लायबिलिटी है वो अन अनलिफ्टेड है, ठीक है। अब दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन है, which of the following is not important property of H U F, इनमें से कौन सा एच यू एफ का इंपॉर्टेंट फीचर नहीं है, नहीं है, ध्यान दीजिएगा। द फैमिली बिजनेस और property is own jointly by the copartner, the copartner have a common ancestor, the senior most copartner is called karta, the, the female and minor can not become karta although they can be copartner. तो दोस्तों डी, जो फीमेल है और जो माइनर्स हैं वो भी को कर्ता हो सकते हैं, लेकिन प्रोवाइडेड ध्यान ये रखने वाली ये है कि वो जो फीमेल है या जो माइनर है सीनियर मोस्ट होने चाहिए को पार्टनर। तो ऐसा नहीं है कि फीमेल को वर्जित किया गया है या माइनर को वर्जित किया गया है, ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। यानी कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन डी हमारा सही नहीं है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने कर्ता के बारे में समझा कि आखिर कौन कर्ता हो सकते हैं किसी भी एच यू एफ में। अब हम लोग ये समझते हैं कि जो कर्ता है उनका पावर क्या है, उनका ड्यूटी क्या है। तो देखिए सबसे पहला पावर क्या है, right to possession and management of the joint family property, यानी जो प्रॉपर्टी है उसका पोजीशन और उसका मैनेजमेंट। उसके बाद जो इनकम हो रहा है उसका राइट, उसका हक है उसके पास। उसके बाद जॉइंट फैमिली को रिप्रेजेंट करने का राइट, और दोस्तों लास्ट है right to sell the joint family property for family purpose. तो ये सभी के सभी हमारे मैनेजर के पावर हैं। ड्यूटीज़ क्या है, ड्यूटीज़ है कि जो फैमिली बिजनेस है उसको रन करना और जो प्रॉपर्टी है उसको मैनेज करना ताकि फैमिली का बेनिफिट हो सके, और ये सब इसका ड्यूटीज़ है। आपके सामने क्वेश्चन है, which of the following is not an important feature about karta. He has authority to manage the H U F business, he is liability like other co partner is limited to share in joint property, he can appoint agent for HUF business, he can take loan for HUF business and to secure such loan he can create charge on HUF property. ध्यान दीजिएगा इंपॉर्टेंट फीचर नहीं है ये पूछा गया है। तो दोस्तों याद रखिए लायबिलिटी ऑफ कर्ता जो है अनलिमिटेड है, लेकिन जो को पार्टनर्स हैं उनका कोई पर्सनल लायबिलिटी नहीं है। हाँ, जहाँ तक एच यू एफ प्रॉपर्टी में शेयर की बात है उससे वो, उससे वो रिस्ट्रिक्टेड है दोस्तों।
दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया, उसमें कहा गया कि जो एच यू एफ हैं वो पार्टनरशिप फर्म नहीं बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसका कारण समझिए, इसका कारण क्या है कि जो एच यू एफ हैं वो अदर पार्टीज़, जैसे मान लीजिए कि पार्टनरशिप में बहुत सारे पार्टीज़ होंगे, ठीक है, तो जो अदर पार्टनर्स हैं उनका जो एक्शन है उसके लिए अपने आप को लायबल नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कोई एक तरह का एग्रीमेंट है ही नहीं, इसीलिए H U F can not be called partnership. तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो ये था हमारा दूसरा बोरोवर। अब तीसरे बोरोवर है हमारे कंपनीज। तो कंपनीज एक तरह, एक तरह के बोरोवर हैं in which which a banker deal with in business of lending, obviously बात है। अब कंपनी जो है उसको अलग अलग लॉज है जिसके द्वारा गवर्न किया जाता है। ये जरा लॉ देखते हैं। तो देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, which are the following not important feature of company. Company juristic person created by law, company has a perpetual succession, company has a common seal distinct from a member. तो दोस्तों company has a perpetual succession, इसका मतलब क्या हुआ, it shall continue as long as it fulfil the condition related to minimum number of share holder. यानी कि जब तक शेयर होल्डर का जो मिनिमम नंबर का कंडीशन है वो ये फुलफिल कर रहा है तब तक ये कंटिन्यू कर सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान दीजिएगा ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे इनकरेक्ट है। चलिए अब देखिए कौन कौन सा लॉज हैं वो जो गवर्न कर रहे हैं। तो देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट लॉ है, एक्ट है, वो है कंपनीज एक्ट 1956 का। ठीक है, तो कंपनीज एक्ट 1956 में क्या कहा गया है कि उसको रजिस्टर्ड करना है इस एक्ट के अंदर। और इसका दोस्तों सेक्शन 11 है जिसमें क्या कहा गया है, it provide that association और partnership consisting of more than 10 in case of banking business. ध्यान दीजिएगा यदि कोई बैंकिंग बिजनेस है तो उसमें कम से कम 10 होने ही चाहिए और 20 से ज़्यादा होने चाहिए in case of other business, और वो रजिस्टर्ड होंगे किसके अंदर, कंपनीज एक्ट के अंतर्गत। आपके सामने क्वेश्चन है, ठीक है, यदि रजिस्टर्ड नहीं होंगे तो उसे इलीगल माना जाएगा। पार्टनरशिप में ऐसा नहीं था, पार्टनरशिप में कोई बाइंडिंग नहीं था रजिस्ट्रेशन का, लेकिन कंपनीज में बाइंडिंग है कि उन्हें रजिस्टर्ड होना ही होगा। अब देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, एक पार्टनरशिप फर्म में कितने number, number, number of partners, uh, restricted हैं। तो अभी हम लोगों ने देखा है बैंकिंग बिजनेस के केस में 10 और, और अदर बिजनेस के लिए 20। ठीक है, चलिए, और ये किस किस कहाँ लिखा गया है ये, तो कंपनीज एक्ट का सेक्शन नंबर 11। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the provision related to number of partner is given. तो अभी हम लोगों ने देखा है ये section 11 of companies act है, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, an association of more than 10 person for banking business and 20 for other business can be registered as a. तो रजिस्टर किस तरह किया जाएगा बताइए, उसे कंपनी की तरह रजिस्टर किया जाएगा और उस कंपनी का क्या होगा, एक रजिस्ट्रार होगा। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं next topic incorporation of company. अब आ जाइए इस कंपनीज एक्ट का सेक्शन नंबर 12। इसमें क्या कहा गया है कि any 7 or more person और where a company form is a private company, any two or more person can form a company by subscribing their name to the M O A. M O A क्या होता है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। क्वेश्चन आपके सामने है, the minimum number of member in a company should be. तो अभी हम लोगों ने क्या देखा दोस्तों कि प्राइवेट वाले केस में 2 होना चाहिए और पब्लिक वाले केस में क्या होना चाहिए दोस्तों, 7 होना चाहिए। तो ये ध्यान रखना है कि मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर किसी कंपनी में, किसी प्राइवेट कंपनी में 2 होंगे और पब्लिक कंपनी में 7 होंगे। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। अब हम अब क्या-क्या रिक्वायरमेंट है कंपनी को बनाने के लिए।
तो देखिए दोस्तों, द जो कंपनी का बिजनेस है और जो ऑब्जेक्टिव है और जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसके लिए कुछ दो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है। पहला है एम ओ ए, इसे कहते हैं हम लोग मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, और दूसरा है दोस्तों हमारा <clears throat> आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। आइए ज़रा समझते हैं एम ओ ए क्या है। एम ओ ए को कहा जाता है कंपनी का चार्टर। इसका पर्पस है ये है to enable the share holder, creditor and those dealing with the company to know its permitted range of business. यानी उनका जो बिजनेस का रेंज है वो कहाँ तक परमिटेड है, परमिशन उन्हें मिला है, ये एम ओ ए बताता है। और एम ओ ए के अंदर ठीक है क्या क्या डिटेल रहता है, देखिए कंपनी का नाम रहेगा, स्टेट रहेगा जिसमें रजिस्टर्ड ऑफिस है, ऑफिस कंपनी का ऑब्जेक्टिव रहेगा, फिर मेंबर्स के लाइबिलिटीज़ लिखे रहेंगे और शेयर कैपिटल डिवीजन रहेगा। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन क्या है, इसमें रूल्स एंड रेगुलेशन होता है जो कि इंटरनल मैनेजमेंट से रिलेटेड होता है। और दोस्तों ये कंपनी जो ऑफिसर्स हैं कंपनी के उनके पावर को डिफाइन करेगा, ठीक है। और देखिए इसमें कुछ डिटेल्स रहता है जैसे nature of director of company, procedure for conducting meeting of share holder, procedure for transfer and transmission of share, borrowing power of the company, officer of the company, other details. तो ये सभी के सभी हमारे आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। अब देखिए दोस्तों, जो ऊपर हम लोगों ने एम ओ ए और ए ओ के बारे में पढ़ा उसके रिलेटेड क्वेश्चन है, which of the following document related to company do not match its purpose. तो M O A state the business object, certificate of incorporation, certificate of commission of business, state the business. अब इससे अगर पढ़िए, देखिए करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी। एम ओ ए के अंदर बिजनेस होता है, ऑब्जेक्ट होता है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन क्या करता है, इंटरनल रूल के बारे में बताता है। दोनों में डिफरेंस क्लियर क्लियर रहना चाहिए। जो, जो हमारा इंटरनल रूल्स है, रेगुलेशन है, वो ए ओ ए बताता है, यानी आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन बताता है, ठीक है। और ये दोनों के दोनों डॉक्यूमेंट जो है वो शेयर होल्डर के द्वारा प्रिपेयर किए जाते हैं जब कंपनी का फॉर्मेशन होता है। अब चार्टर किसे कहते हैं, तो अभी हम लोगों ने देखा है एम ओ ई को चार्टर कहते हैं, तो करेक्ट आंसर होगा option number D. Which of the following is not provided by the memorandum of association company. अब देखिए इनमें से कौन सा मेमोरेंडम ऐसा नहीं होता है, तो अभी हम लोगों ने देखा है ऑब्जेक्ट होगा, लायबिलिटीज़ होगा, लेकिन कितने डायरेक्टर है कंपनी में, ये चूँकि इंटरनल मैनेजमेंट का काम है तो ए ओ ई बताएगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए कि कौन सा चीज़ एम ओ ई में होगा, कौन सा चीज़ ए ओ ई में होगा। ये मोस्ट फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है एम ओ ई और ए ओ ई का। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख सकते हैं कितना क्वेश्चन पूछा गया है हमारा। इसमें पूछा गया है which of the following information mention in M O A only and not in A O A. कौन सा चीज़ एम ओ ए में लिखा जाएगा, ए ओ ए में नहीं लिखा जाएगा। तो borrowing power of the board of the company. तो देखिए जो हमारा ए सी और डी है, जो बोरोइंग पावर हुआ या ट्रांसफ़र ऑफ शेयर का प्रोसीड्योर हुआ या मीटिंग कंडक्ट करने का, ये सब तो कंपनी के अंदर का बात है ना। तो कंपनी के अंदर का बात जब भी होगा वो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन का पार्ट होगा, ये याद रखिएगा, समझ रहे हैं बात को। तो ए सी डी जो है इंटरनल है कंपनी का, इसीलिए उसे आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन दिया जाता है। लेकिन बी जो है कि किस रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पे है, तो ये हमारा एम ओ ई में लिखा रहेगा। चीज़ें क्लियर हो रही होंगी आपको। चलिए ये सब एकदम क्रिस्टल क्लियर रखना है। अब देखिए कंपनीज के टाइप पे आते हैं। एक है प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी वो होता है जिसमें जिसके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में क्या क्या लिखा रहता है वो देखिए। Restriction on the right to transfer share, limitation on number of members to 50 excluding the people who are employee and ex employee of the company, prohibition of it to, to its participation by general public in its capital requirement. अब देखिए क्वेश्चन है, which of the following is not a feature of private company.
There are restriction on right to transfer in share, prohibition as to participate by general public in capital requirement. तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो मेंबर्स हैं उन पर सीलिंग लगाया गया है कि वो पचास होना चाहिए। पचास में एक्सक्लूड किसे किया गया है तो एम्प्लॉय को और कंपनी के एक्स एम्प्लॉय को, ठीक है। तो ये था हमारा प्राइवेट कंपनी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। दूसरा है हमारा पब्लिक कंपनी। पब्लिक कंपनी वो होते हैं जो प्राइवेट कंपनी नहीं होते हैं। तो पब्लिक कंपनी के पास कोई रिस्ट्रिक्शन ही नहीं होता है। जैसा कि अभी अभी हम लोगों ने देखा ना कुछ रिस्ट्रिक्शन, ऐसा किसी तरह का रिस्ट्रिक्शन हमारे पब्लिक कंपनी में नहीं होता है। कहने का क्या मतलब हुआ कि जो शेयर्स हैं उसको फ्रीली आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कोई नंबर मेंबर पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है। और पब्लिक जो है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं उसके शेयर कैपिटल में। और पब्लिक पब्लिक कंपनी को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं दोस्तों। अब देखिए पब्लिक कंपनी को जो क्लासिफिकेशन है, पहला है L L P limited liability company, दूसरा है अनलिमिटेड लायबिलिटी कंपनी और तीसरा है लिमिटेड बाय गारंटी। आपके सामने क्वेश्चन है which are the following not included. तो अभी हम लोगों ने देखा है कि पब्लिक कंपनी का तीन क्लासिफिकेशन है, किसे इंक्लूड नहीं किया जाएगा। तो ऑप्शन की बात है सभी सभी को इंक्लूड किया जाएगा, ये सभी के सभी एग्जाम्पल्स हैं। गवर्नमेंट कंपनी कौन होते हैं, एक ऐसा कंपनी जिसमें स्टेट गवर्नमेंट का या सेंट्रल गवर्नमेंट का इक्यावन परसेंट से ज़्यादा शेयर हो, उसे हम लोग गवर्नमेंट कंपनी कहते हैं दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन में की वर्ड लिखा हुआ है एटलीस्ट। तो एटलीस्ट का मतलब समझ में आ रहा होगा कम से कम। तो कम से कम इक्यावन परसेंट होना ज़रूरी है, तभी वो पब्लिक कंपनी हमारा गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगी। चलिए तो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब देखिए कुछ और कंपनीज होते हैं जिसको डिफाइन किया गया है कंपनीज एक्ट 1956 के अंदर, ठीक है। उसको क्लासीफाई किया जाता है एग्जिस्टिंग कंपनी में, होल्डिंग कंपनी में, फॉरेन कंपनी में या सब्सिडरी कंपनी में। एग्जिस्टिंग कंपनी क्या होता है, तो वैसा कंपनी ऑलरेडी एग्जिस्टेड बिफोर, ठीक है, उसे उसे कहते हैं एग्जिस्टिंग कंपनी। उसके बाद आता है दोस्तों फॉरेन कंपनी, कंपनी जो कि फॉरेन कंट्री में रजिस्टर्ड हो, होल्डिंग कंपनी या company holding owning more than fifty one percent of share capital in other company. जैसे मान लीजिए कोई कंपनी है वो इक्यावन परसेंट से ज़्यादा शेयर दूसरे कंपनी का होल्ड किया हुआ है तो वो होल्डिंग कंपनी कहलाता है। और सब्सिडरी कंपनी क्या होता है, it can be seen that where there is holding company, तो जो अदर कंपनी होता है उसे हम लोग सब्सिडरी कंपनी कहते हैं। अब क्वेश्चन आपके सामने पूछा तो following can be classified as foreign company. तो ऑब्वियस सी बात है फॉरेन कंपनी कौन सा होगा, जो कि जो कि कंपनी फॉरेन कंपनी तभी होता है जब उस जब वो रजिस्टर्ड हो फॉरेन कंपनी से, ठीक है दोस्तों। अब देखिए कंपनी को कितना परसेंट होल्ड करना पड़ेगा तब वो, तभी हम लोगों ने देखा है फिफ्टी वन परसेंट, ठीक है, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट। यदि मान लीजिए एक कंपनी दूसरे कंपनी का कम से कम पचास परसेंट होल्ड कर रहा है तो वो होल्डिंग कंपनी कहलाएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देखा ये एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट। अब दोस्तों इसके बाद है स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन। तो जो भी कंपनी रजिस्टर्ड है कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के अंदर, तो वो लोग एक तरह का कॉर्पोरेशन है जो कि स्टैब्लिश किया गया एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा, और इसको हम लोग स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन कहते हैं। जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, वो एस बी आई एक्ट, उनके लिए S B I act nineteen hundred fifty five है, नाइनटीन फिफ्टी फाइव आपको पता होगा। जो नेशनलाइज बैंक है वो बैंकिंग कंपनीज एक्ट, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी के अंदर है। तो क्वेश्चन है when organisation establish under an act of the parliament it is called. तो जब भी याद रखिएगा एक ऑर्गेनाइजेशन को इस्टेब्लिश किया जाएगा, जब भी किसी ऑर्गेनाइजेशन को इस्टेब्लिश किया जाएगा किसी भी पार्लियामेंट के एक्ट के अंदर, जैसा कि एस बी आई को किया गया या पब्लिक सेक्टर बैंक को, नेशनलाइज बैंक को किया गया, तो उससे हम लोग क्या कहते हैं, स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन कहते हैं, यानी option number C correct answer है। चलिए।
उसके बाद हम लोग ज़रा बात कर लेते हैं ट्रस्ट और कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में। तो देखिए क्लब हो, सोसाइटी हो, स्कूल हो, ठीक है, ऐसे बॉडी जो कि किसी भी लॉ के अंदर नहीं इनकॉर्पोरेट किए गए हैं तो वो किसी ट्रांजेक्शन में इंटर नहीं कर सकते हैं। और ये जो बॉडीज़ हैं वो गवर्न किए जाते हैं कंपनीज एक्ट के द्वारा या कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के द्वारा and the function within the ambit of this law. जैसे क्लब है तो क्लब को रजिस्टर्ड किया गया है कंपनीज एक्ट के अंतर्गत या सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत या कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत। जैसे ट्रस्ट है, ट्रस्ट को रजिस्टर किया गया, ये सब याद रखिएगा, ट्रस्ट को रजिस्टर किया गया है इंडियन ट्रस्ट एक्ट 1882 के अंतर्गत, ठीक है। और दोस्तों यदि हिंद, ट्रस्ट हिंदू का है और मुस्लिम का है तो हिंदू वाले केस में religious and charitable endowment act है और मुस्लिम वाले केस में वक्फ एक्ट है, ये याद रखिएगा। ट्रस्टी कौन होता है? जो ट्रस्ट को मैनेज करता है। और जो पावर और ड्यूटी ऑफ ट्रस्टी है वो ट्रस्ट डीड में लिखा रहता है। जैसे पार्टनरशिप डीड था ना, वैसे ट्रस्ट डीड है, ठीक है। जैसे पब्लिक ट्रस्ट है तो जो चैरिटी कमिश्नर होंगे या कमिश्नर ऑफ इंडोमेंट होंगे वो सरकार के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं और उनको पावर होता है कि वो ट्रस्ट के एक्टिविटीज़ को सुपरवाइज करेंगे। अब मुस्लिम वाक्फ के जो ट्रस्टी होते हैं उसे मुतावली कहते हैं, ठीक है। और उसका कंडक्ट और फंक्शन जो है वक्फ बोर्ड रिकवर क्या करता है, रेगुलेट करता है, ठीक है। चलिए तो अब क्वेश्चन आपके सामने, या club can be registered under provision of, तो क्लब किसके अंदर रजिस्टर्ड होता है? तो अभी हम लोगों ने देखा है या तो कंपनीज एक्ट में होगा या कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट में होगा या सोसाइटी रजिस्ट्रेशन, तीनों के तीनों में होगा। तो option D correct answer, any of another. Which of the following name of the act do not match in context of trust. तो देखिए दोस्तों अभी हमने देखा है मुस्लिम ट्रस्ट के लिए वक्फ एक्ट होता है, बाकी सब तो सही है। हिंदू, जैसे हिंदू ट्रस्ट के लिए religious and endowment act, private trust के लिए Indian trust act, public trust के लिए पब्लिक ट्रस्ट एक्ट, लेकिन जो मुस्लिम ट्रस्ट है वो गलत है, वो वक्फ एक्ट होता है। क्वेश्चन आपके सामने, इनमें से कौन सा अथॉरिटी पब्लिक ट्रस्ट के एक्टिविटी को सुपरवाइज करेगा? तो वो हम लोगों ने देखा है दोस्तों, चैरिटी कमिश्नर कहते हैं उसे या कमिश्नर ऑफ एंडोमेंट कहते हैं। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है हमारा, the trustee of Muslim trust is called, उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, मुतावली कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा डिफरेंट टाइप्स ऑफ बोरोवर। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे हम लोग क्वेश्चन के साथ क्लियर किए हैं, इसे आप लोग दोबारा एक बार रिवाइज कर लें ताकि चीज़ें आपको क्लियर हो रहे हैं। फ्रेंड्स यदि लेसन पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और यदि इस PDF की रिक्वायरमेंट है जो कि पेड मेंबर को मिलेगा तो वो मुझे नीचे व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।